बात अगर पुरानी दिल्ली की करें, मतलब चांदनी चौक की, जिस इलाके में लाल किले से लेकर गुरुद्वारा हरगोविंद साहिब तक सब कुछ है। चांदनी चौक का मार्केट दुनिया भर में मशहूर है, चाहे वहां के पराठे हों, जलेबी हों, सब चटकारे लेने के लिए आते हैं। और राजनीति के चटकारे भी इसी चांदनी चौक में जरूर लगते आए हैं, क्योंकि पिछली दो बार से डॉक्टर हर्षवर्धन यहां से चुनाव जीतते आए हैं। इस बार उनका टिकट क्यों कट गया, इसे समझने के लिए आपको पिछले साल का डेटा समझना होगा। वो डेटा अब आप देखिए। चांदनी चौक सीट पर BJP को पिछली बार तिरपन दशमलव दो प्रतिशत वोट आया था, वहीं आम आदमी पार्टी को चौदह दशमलव आठ प्रतिशत वोट था। congress पार्टी दूसरे नंबर पर रही थी, उनतीस दशमलव आठ प्रतिशत वोट था। अगर आम आदमी पार्टी और congress के वोट बैंक को जोड़ दिया जाता है तो यही प्रतिशत 37.6 परसेंट पर आ जाता है, जो कि BJP के वोट शेयर से तकरीबन 16 फीसद कम है। यहां पर आपको बता दें, इंडी अलायंस में ये सीट congress के खाते में आई है, क्योंकि आप देखिए तो पिछली मर्तबा चुनाव में congress का ही वोट शेयर बेहतर रहा था। यहां पर congress पहले जीत चुकी है। ऐसे में BJP ने यहां के लिए अपनी स्ट्रैटेजी चेंज करने का मूड दिखाया है। डॉक्टर हर्षवर्धन की जगह इस बार कोई दूसरा उम्मीदवार चांदनी चौक से मैदान में उतारा जाएगा। <clears throat> अब बात पूर्वी दिल्ली की भी करते हैं, जो इस बार india alliance के समझौते में आम आदमी पार्टी के खाते में गई है और उसमें यहां उम्मीदवार भी उतारा गया है। इस सीट से क्रिकेटर गौतम गंभीर सांसद हैं। कहा यह जा रहा है कि इस बार पार्टी इन्हें रिपीट करने के मूड में नहीं है। 2019 के वोट प्रतिशत के आंकड़े को अगर आप गौर से देखें तो BJP को पिछली बार सबसे ज्यादा पचपन दशमलव छह प्रतिशत वोट इसी सीट पर मिले थे, जबकि आम आदमी पार्टी को सत्रह दशमलव पांच प्रतिशत। यहां भी congress पार्टी दूसरे नंबर पर रही थी, चौबीस दशमलव तीन प्रतिशत वोट मिला था। अब अगर इस वोट को जोड़ दिया जाता है, congress और आपके वोट प्रतिशत को कोलैबोरेट करें तो आंकड़ा इकतालीस दशमलव आठ प्रतिशत का बनता है, यानी कि लड़ाई कांटे की यहां पर हो जाती है अगर ये दोनों पार्टी से एकजुट हो जाती है। इसीलिए BJP इस मार्जिन को और बढ़ाना चाहती है, जीत का मार्जिन और बड़ा करना चाहती है और इसलिए कहा यह जा रहा है कि इस बार कैंडिडेट चेंज किया जा सकता है। बात नॉर्थ वेस्ट दिल्ली की भी कर लेते हैं, जहां 2019 में पार्टी के टिकट पर हंस राज हंस जीत कर आए थे, लेकिन इस बार BJP चूंकि इन्हें पंजाब भेजने के मूड में दिखाई दे रही है, इस बार पार्टी यहां से किसी नए उम्मीदवार को मैदान में उतार सकती है। पिछले चुनाव में BJP को यहां साठ प्रतिशत से ज्यादा वोट मिले थे, जबकि आम आदमी पार्टी को यहां इक्कीस दशमलव दो फीसद वोट मिले थे। congress पार्टी की बात की जाए तो यहां पर इक्कीस दशमलव सत्रह प्रतिशत वोट मिले थे। इस बार अगर दोनों एक साथ चुनाव चूंकि लड़ रहे हैं, अलायंस हो चुका है, तो इनके वोट प्रतिशत को आप जोड़ लें तो अड़तीस दशमलव दो होता है, यानी कि BJP से 22.7 परसेंट कम होता है। यहां से भी बदलाव मुमकिन है, दिखाई दे रहा है। बात नई दिल्ली सीट की भी कर ले यहां का वोट प्रतिशत आप जान ले। सीट से BJP की मीनाक्षी लेखी सांसद है, लेकिन देर रात हुई सीसी की बैठक में उनका पत्ता कट गया। हमारे पॉलिटिकल एडिटर देवेंद्र पराशर के मुताबिक ये भी सीट ऐसी है जहां पर बदलाव होना संभव नजर आ रहा है। पिछले चुनाव के वोट शेयर की बात करें तो BJP को इस सीट पर चौवन दशमलव सतहत्तर, तकरीबन आप पचपन प्रतिशत मानकर चले, इतना वोट मिला। आम आदमी पार्टी को इसी सीट पर congress से कम वोट मिला था। congress यहां भी दूसरे नंबर की पार्टी रही, छब्बीस दशमलव नाइन वन परसेंट यहां पर वोट मिला। अब इन दोनों को आप जोड़ लें तो तैंतालीस दशमलव चौबीस प्रतिशत का ये जो आंकड़ा बनता है, ये BJP से अगर मार्जिन में देखें तो ग्यारह दशमलव तिरपन प्रतिशत रहता है, इतना कम रहता है। इस सीट पर BJP का ग्राफ ज्यादा है, लेकिन पार्टी इसके बाद भी कोई रिस्क नहीं लेना चाहती, इसलिए यहां भी कैंडिडेट चेंज किया जा सकता है।